नमस्कार, आप सुन्धे हैं नो रूप, नो दिन, नो कथाएं अशूठ हम रही के साथ नौरात्र उत्सव है आधिक शक्त देवी मा की आराधना का, उपासना का प्रत्मा से नवनी तीथी तक चलने वाले इस त्योभार में मा शक्ति के नव रूपों की आराधना की जाती है जिने नव दुर्गा कहा जाता है माता दुर्गा के इन सभी नव रूपों का अपना अलग महत्त है माता के प्रथंरूप को शैल पुत्री, दूसरे को ब्रम्हचारिनी, तीसरे को चंद्रघंटा, चोथे को कुश्मांडा, पाँचमे को स्कंद माता, छठे को कात्याईनी, साथमे को कालरात्री, आठमे को महागोरी और नवे रूप को सिध्धिदात्री कहा जाता है नौरात्र पूजन में प्रथम दिवस मादुर्गा के शैल पुत्री रूप की पूजा की जादी है परवत राज हिमाले के घर पुत्री रूप पे उत्पन होने के कारण इनका नाम शैल पुत्री बढ़ा इस प्रथम दिन की उपासना में साधक अपने मन को मूलाधार चक्र में स्थित करते हैं यहीं से उनकी योग साधना का प्रारम होता है माशैल पुत्री माता पारवती का ही एक स्वरूप है जो पूर्व जन में प्रजापती दक्ष की कन्या के रूप में उपन होई थी तब इनका नाम सती था इनका विवाह भगवान शंकर जी से हुआ था पुराणों के अनुसार ब्रम्भा जी ने अपने मानस पुत्र प्रजापती राजा दक्ष से आधे शक्ती भगवती की तपस्या करने को कहा प्रजापति दक्ष ने भगवती की गोर तपस्या की तपस्या से प्रसंद होकर देवी ने उनकी पुत्री के रूप में जन्म लेने का वर्धान दिया इस प्रकार मा भगवती ने प्रजापति दक्ष की पुत्री के रूप में जन्म लिया उनका नाम सती रखा गया सती ने मन ही मन भगवान शिव को अपने पति के रूप में चुन लिया था लेकिन उनके पिता प्रजापति दक्ष भगवान शिव को किसी भी प्रकार सती के योग्य वर नहीं मानते थे सती के विवाह के लिए राजा दक्ष ने स्वयमवर का आयोजन किया स्वयमवर में भगवान शिव को उपस्थित न देख कर सती ने शिवाय नमह कहे कर वर्माला प्रत्वी पर डाल दी तभी भगवान शिव ने स्वयम उपस्थित होकर उस वर्माला को ग्रहन किया ब्रम्भाजी के कहने पर प्रजापति दक्ष ने इच्छा के विरुध सती का विवाह भगवान शिव से कर तो दिया लेकिन मन से वो इस विवाह से प्रसन्न नहीं थे एक बार प्रजापति राजा दक्ष ने एक गिराट यग्ड का आयोजन किया जिसमें उन्होंने सती और भगवान शिव को छोड़ अपनी सभी पुत्रिनों और जमाताओं को आमंत्रित किया सती ने अपनी बहन रोहनी को चंद्रमा के साथ दिवान से जाते देखा तब उन्हें पता लगा कि वे लोग उनी के पिता दक्ष के विराट यग्ड में भाग लेने जा रहे है सती का मन भी वहाँ जाने को व्याकुल हो उठा भगवान शिव की समझाने के बावचूद सती की व्याकुलता बनी रही तब भगवान शिव ने अपने गणों के साथ उन्हें वहाँ जाने की आज्या दे दी सती उडलास से भरी पिता के घर पहुँची उन्हें वहाँ देख मा को छोड़ और किसी को प्रसनता नहीं हुई यग्ड में भगवान शिव का भाग भी नहीं निकाला गया यह देख सती ने पिता को याद दिलाया तो दक्ष ने पुरोधित होकर सती और भगवान शिव को कठोर शब्द कहे इस अपमान से दुखी होकर सती ने योगाग्नी से अपने शरीर को भस्म कर डाला सती ने हिमाले के राजा, हिमवान और रानी मैनावती के यहां उनकी पुत्री पार्वती के रूप में अगला जन्म लिया शैल राज के यहां जन्म लेने के कारण वो शैल पुत्री नाम से विख्यात हुई नौरात्र के प्रथम दिन माशैल पुत्री की ये कथा सुनने से सभी पनोरत पून होते हैं गिरिनंदनी, शिवरंजनी, जगवंदनी माता, जगत जनिनी शैल पुत्री सुखों की दाता ओम शैल पुत्री देवेट नमः नौ रूप, नौ दिन, नौ कथाएं सीरीज का ये एपिसोड आपको पसंद आया है तो अपने दोस्तों और जानने वालों से ये सीरीज शेयर करना न भूलें अपने सुठाओ यानि सजेशन्स के लिए इंस्टाग्राम पर आकर हमें टैग करना और बताना न भूलें एद अशूक हमराही